लेखा सास्त्र कक्सा बारा अध्याय पांच रिणों का निर्गमन नमस्कार मित्रों मैं रामावदार बटुक आपका स्वागत करता हूँ मैं एक श्वय पाठी विद्यार थी हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ जिससे मुझे सत्र परती सत्से अधिक याद हो जाता है ढंग ये है कि पहले पुस्तक का अंस बढ़ता हूँ तद पसाथ उस अंस के परश्णों तर लिखता हूँ और परिणाम ये होता है कि सत्र परती सत्से अधिक याद हो जाता है प्रेश्ण एक रिन पत्रों के निर्गमन का सामान अर्थ क्या है उत्तर एक कमपनी द्वारा रिन के बदले दी गई अभी स्विकर्ती रिन पत्र कहा जाता है प्रश्ण दो रिन पत्र क्या है उत्तर एक कमपनी द्वारा रिन के बदले दी गई अभी स्विकर्ती है 2. कंपनी के स्यार वा मुद्रा के अंतरगत निर्गमित एक पड़लेख है 3. निर्धारित समय पर मूल धन का ब्याज के साथ भुगतान की सर्तों का उलेख है 4. ये परभार द्वारा सुरिक्षित होता है 5. ये कंपनी अदिनियम 2013 की धारा दो तीस के अनुसार होता है 6. रिन पत्रों में रिन पत्र, इसकंद, बांड्स तथा अन्य परती भूतियों को सामिल किया जाता है 7. रिन पत्र कंपनी की संपतियों पर परभार हो सकते हैं या नहीं भी 7. रिन पत्रों की विशेष्टाएं क्या है 8. रिन पत्र एक परमान पत्र पर लेक है 9. ये कंपनी दुआरा लिए गए रिन की पावती है 10. रिन पत्र में मूल्धन की अदाईगी वे सोधन तिती पूर्वन निर्धारित होती है 4. रिन पत्र में व्याज की दर निशित होती है 5. रिन पत्र पर निशित समय अंतराल पर व्याज दिया जाता है 6. रिन पत्रों के धारकों को मत देने का अधिकार नहीं होता है 7. रिन पत्र दिरकालनी रिन होते है आठ रिनपत्र कंपनी की संपतियों पर परभार से सुरक्षित हो सकते हैं प्रस्ण चार रिनपत्रों के परकार किन विशेशताओं के आधार पर तै किये जाते हैं उत्तर एक सुरक्षा के आधार पर दो सोधन के आधार पर तीन पंजियन के आधार पर चार पुनर भुक्तान प्रात मिक्ता के आदार पर पांच ब्याज की दर के आदार पर और छे परिवर्तन सीलता के आदार पर प्रेश्ण पांच सुरक्षित रिनपत्ति की विशेषता क्या है उत्तर एक ये रिनपत्ति कंपनी की संपतियों पर इस्ताई या चल परभार से सुरक्षित होते हैं और दो कंपनी द्वारा इं रिंपत्रों का भुगतान नए कर पाने की दसा में रिंपत्र धारक आड़ कंपनी की संपत्यों को बेचकर अपने रिंपत्र का भुगतान पराप्त कर सकते हैं प्रशन 6 ए शुरक्षित या नगन रिनपत्र किसे कहते हैं। उत्तर एसे रिनपत्रों का कमपनी की संपतियों पर परभार नहीं होता है। अते एसे रिनपत्र ए शुरक्षित या नगन रिनपत्र कहलाते हैं। प्रश्ण साथ, सोध निये रिनपत्र क्या है? उत्तर, जिनका भुगतान कमपनी दिवारा एक निश्चित आउदी के पश्चात कर दिया जाता है, सोध निये रिनपत्र कहलाते हैं। प्रश्ण आठ, एसोध निये रिनपत्र कौन से हैं? उत्तर, कमपनी के जीवन काल में जिनका भुगतान नहीं होता है, अर्थात कमपनी के समापन पर ही जिनका भुगतान संभव है, एसोध निये रिनपत्र कहलाते हैं। प्रश्ण नो, पंजी करत रिनपत्र क्या है? उत्तर, जिनके धारकों का नाम कमपनी की पुष्टकों में दर्ज रहता है, दो, कमपनी द्वारा ब्याज एम मूल्हन का भुगतान इस रिजिस्टर्ड धारकों ही किया जाता है। तीन, रिनपत्रों का अस्तांत्रन परलेक के मादम से ही होता है। पंजी करत रिनपत्र कहलाते हैं। प्रश्ण दस, वहक रिनपत्र किसे कहते हैं। उत्तर, एक, इनके धारकों का नाम कमपनी की पुष्टकों में दर्ज नहीं होता है। दो, इन रिनपत्रों का भुगतान सुद्पूर्द की द्वारा ही किया जाता है। तीन, व्याज की तीथी को धारक, रिनपत्रों के साथ संलगन व्याज का कुपन प्रसूत करता है। उसे व्याज का भुगतान कर दिया जाता है। ये वहक रिनपत्र कहलाते हैं। प्रश्ण ग्यारा पर्थम रिनपत्र कौन से होते हैं उत्तर वे रिनपत्र जिनका पूनरभुक्दान अन्ने रिनपत्रों से पहले किया जाता है पर्थम रिनपत्र कैलाते हैं प्रश्ण बारा दित्तिये रिनपत्र कौन से होते हैं उत्तर जिनका सोधन अर्थात पुनर भुगतान पर्थम रिनपत्रों के पस्चात बाद में किया जाता है दित्तिये रिनपत्र कहलाते हैं प्रश्ण तेरा निश्चित ब्याजदर वाले रिनपत्र किने कहा जाता है उत्तर ऐसे रिनपत्र जिनका निर्गमन करते समय ही ब्याज की दर निश्चित कर जाती है निश्चित ब्याजदर वाले रिनपत्र कहा जाते हैं इनकी ब्याजदर को कूपंदर भी कहते हैं प्रेश्ण चोधा सुनने ब्याजदर वाले रिन पत्र किशे कहते हैं उत्तर ऐसे रिन पत्रों को बिना किशी ब्याजदर के साथ निर्गमित किया जाता है वी नियक्ताओं को छतिपूर्टी हैतू इन रिनपत्रों को बट्टे पर निर्गमित किया जाता है रिनपत्र के अंकित मुल्ले और निर्गमित मुल्ले का अंतर रिनपत्रों की अवदी का कुल व्याज माना जाता है सुन्ने व्याज दरवाले रिनपत्र कहलाते हैं प्रश्ण पंद्रा, परिवर्तनिय रिनपत्र किसे कहते हैं, उत्तर, वे रिनपत्र जिने एक निश्चित समय के पस्चात, अन्सों या अन्य परति भूतियों में परिवर्तित किया जा सके, परिवर्तनिय रिनपत्र कहलाते हैं, प्रेशन शोला आंसिंग परिवर्तन सील रिनपत्र किसे कहते हैं उत्तर ऐसे रिनपत्र जिन की रासी के एक भाग को ही समता अंसों में परिवर्तन कराया जा सके तो वे आंसिंग रिनपत्र कहलाते हैं प्रेश्ण शत्रा, पूर्ण परिवर्तन शील रिन पत्र किसे कहते हैं, उत्तर, जिन रिन पत्रों की सम्पूर्ण राशी को समता अंसों में परिवर्तन किया जा सके, तो वे पूर्ण परिवर्तन शील रिन पत्र कहलाते हैं, प्रेश्ण अठार है, ए परिवर्तनी ए रिन पत्र किने काते हैं उत्तर वे रिणपत्र जिनका परिवर्तन अंस या अन्य किसी परती भूती में नहीं किया जा सकता है तो ऐ परिवर्तनिये रिणपत्र कहलाते हैं प्रश्ण उन्नीस स्वामित्व के आदार पर अंसों या रिणपत्रों में क्या अंतर है उत्तर अंस के धारक कमपनी के स्वामी होते हैं जबकि रिणपत्र के धारक रिणदाता कहलाते हैं प्रश्ण बीस हिस्चे के आदार पर अंस और रिणपत्र में क्या अंतर है उत्तर अंस कमपनी की पूंजी का हिस्सा है जबकि रिणपत्र रिणपत्र की स्विकरती है प्रश्ण 21 अवदी के आदार पर अंस और रिनपत्र में क्या अंतर है उत्तर अंस निर्गमन द्वारा दिर्ग कालिन इस्ताई पूंजी प्राप्त की जा सकती है जबकि रिनपत्र दुआरा दिर्ग कालिन एम मद्दे कालिन ए इस्ताई पुझी प्राफ्ट की जा सकती है प्रश्ण बाईश लावांस या ब्याज की आधार पर अंसों एम रिनपत्रों में क्या अंतर है उत्तर लाव की इस्थिती में ये अंसों पर लावांस दिया जाता है जबकि कमपनी को लाव हो या नहो रिन पत्तर प्रव्याज हमेशा दिया जाता है प्रश्ण 23 पूनर भुगतान के आदार पर अंसों ये रिन पत्तरों में क्या अंतर है उत्तर कमपनी के जीवन काल में सामाने तह अंसों का पूनर भुगतान नहीं किया जाता है जबकि निश्चित अवदी के पस्चात रिन पत्तरों का पूनर भुगतान कर दिया जाता है प्रश्ण 24 बट्टे पर निर्गमन के आधार पर अंसों एम रिन पत्रों में क्या अंतर है उत्तर अंसों का बट्टे पर निर्गमन नहीं किया जा सकता है जबकि रिन पत्रों का निर्गमन बट्टे पर भी किया जा सकता है प्रेश्ण 25 सुरक्षा के आदार पर अंस और रिनपत्रों में क्या अंतर है उत्तर अंस सुरक्षित नहीं होते हैं जबकि रिनपत्र कमपनी की संपतियों पर परभार दुआरा सुरक्षित हो भी सकते हैं और नहीं भी प्रेश्ण 26 परिवर्तन के आधार पर अंस और रिनपत्र में क्या अंतर है उत्तर अंस सामानेत है अन्य परकार की परती भूती में परिवर्तित नहीं किये जाते हैं जबकि रिनपत्र अंसों में परिवर्तित किये जा सकते हैं प्रेशन 27 मता अधिकार के आधार पर अंसों और रिनपत्रों में क्यांतर है? उत्तर अंस धारी को साधारन सबा में उपश्थित होने एंव मत्दान करने का अधिकार होता है, जबकि रिनपत्र धारक को मता अधिकार नहीं होता है प्रश्ण 28 जोखिम की आदार पर अंसों एम रिनपत्रों को अंतर इस्पस्ट कीजिए उत्तर अंसों के विन्योग पर जोखिम अधीक होती है जबकि रिनपत्रों में अंसों की अप्रेक्षा जोखिम कम होती है प्रश्ण 39 एक कमपनी रिन पत्रों का निर्गमन क्यों या किस लिए करती है उत्तर कमपनी अपनी दिर्ग कालीन रिन पूंजी में वृद्धी के लिए करती है प्रश्न 30 रिनपत्रों का निर्गमन किस तरीके से किया जाता है उत्तर कंपनी रिनपत्रों का निर्गमन भी ठीक उसी तरीके से करती है जिस परकार अंसों का निर्गमन करती है प्रश्ण 31 रिन पत्रों में अभिदान एतू जन्ता को किस मादम से आमंत्रित किया जाता है उत्तर कम्पनी द्वारा प्रविविरन के माद्यम से ही रिन पत्रों में अभिदान एतू आमंत्रित किया जाता है प्रश्ण 32 इस शुक्रिन दाता किस परकार आवेदन करता है उत्तर निर्धारित प्रारूप में आवेदन राश्री के साथ आवेदन करता है प्रश्ण 33 कमपनी द्वारा रिन पत्रों की राश्री किस परकार ले जा सकती है उत्तर एकमुष्ट अथ्वा आवेदन आमटन पर्थम मांग दित्य मांग आधी में ली जा सकती है प्रेश्ण चोतीस रिनपत्रों का निर्ग्मन किन मुल्यों पर किया जाता है उत्तर समुल्य पर प्रियम पर अथ्वा बट्टे पर किया जा सकता है प्रेश्ण पेंटीस क्या कमपनी अधिनियम दो हजार तेरा की दारा बावन वह तरेपन रिनपत्रों के निर्ग्मन पर लागू होती है उत्तर नहीं एक कमपनी अपने रिनपत्रों का निर्ग्मन बट्टे पर कर सकती है प्रेश्ण सेंटीस क्या कमपनी अधिनियम दो हजार तेरा में रिनपत्रों के निर्ग्मन पर बट्टे की अधीकतम धर्द दी गई है उत्तर नहीं कमपनी अपने दुआरा निर्धारित बट्टे पर रिनपत्रों का निर्ग्मन कर सकती है प्रश्न सेंटीस रिनपत्रों के बट्टेगा लेखा पुस्तकों में किस परकार किया जाता है उत्तर रिनपत्रों के निर्गमन पर बट्टेगों डेविट किया जाता है धन्यवाद